Pulpy tamarind channel पर आपका स्वागत है। आज हम growbag कैसे बनाते हैं देखने वाले हैं। ये growbag हम चावल का 25 किलो वाला बैग या आटे का 25 किलो वाला बैग से बना सकते हैं। हम सबके घर में चावल या आटा कुछ न कुछ तो ज़रूर हर महीने आता होगा। तो इस बैग से हम 1.5 फीट लंबा और 1 फीट चौड़ा अच्छा सा एक growbag बना सकते हैं। तो इस बैग को हम कैसे बनाते हैं देखते हैं। तो पहले हम एक बैग ले लेते हैं। बैग ऑलवेज आपको एक साइड से बंद और तीन साइड से बंद और एक साइड से खुला होगा। तो पीछे वाले साइड में जहाँ सिलाई होती है उसे हम काट लेते हैं ताकि एक सिलेंडर जैसे हमें मिल जाए। फिर हम दोनों साइड में जो फोल्ड्स होते हैं वहाँ पर काट लेंगे ताकि हमें दो रेक्टेंगुलर जो है पीस मिल जाए। ऑलरेडी वहाँ एक फोल्ड होगा बैग जैसे है उस तरह से, तो उस पर हम काट लेते हैं और हम दो रेक्टेंगुलर पीस जो है निकाल लेते हैं इसमें से। तो इन दोनों रेक्टेंगुलर पीस को एक के ऊपर एक रखकर हम सील देंगे ताकि हमें एक लंबा सा एक पीस हमें मिल जाए। तो देखिए इस तरह से हम एक साइड में काट चुके हैं और इसी तरह से आप दूसरी साइड में भी काट लें जहाँ पर बैग अपने आप से फोल्ड होता है। बहुत सिंपल है, 1 घंटे का काम है, बस आप कर लेंगे तो आप इसमें अच्छी तरह से पौधा जो है टेरेस गार्डन में रखकर उगा सकते हैं। घर के लिए जो चाहिए किचन हर्ब्स हम वो सब उगा सकते हैं। तो ये बहुत सिंपल हुआ, पैसा ज़्यादा खर्च नहीं हुआ। अभी देखिए दो टुकड़े बन चुके हैं। अब दोनों प्रिंटेड को अंदर अंदर की तरफ रखकर, प्लेन वाले साइड को बाहर की तरफ रखकर हम अभी इसे बांध जो है स्टिच कर लेंगे। तो स्टिच करने के लिए, सिलाई करने के लिए हमें नायलॉन वायर की ज़रूरत पड़ेगी जो बीड वर्क के लिए हम यूजुअली यूज़ करते हैं। तो बड़ा सा जो है ईयर वाला या बड़ा सा होल वाला आप सुई ले लीजिए और उसमें ये नायलॉन का वायर डालकर आप रनिंग स्टिच और बैक स्टिच डालकर सिलाई कर लीजिए। रनिंग स्टिच में आगे अकेला करोगे तो क्या होगा, कहीं अगर एक जगह फट जाता है तो पूरा धागा निकल जाएगा। अगर एक बार बीच में बैक स्टिच कर लेते हो तो धागा निकलेगा नहीं। यही रीज़न है हमें रनिंग स्टिच और बीच बीच में बैक स्टिच करके सिलाई करने के लिए। तो इस तरह से हम दोनों जो साइड दोनों रेक्टेंगल को हम स्टिच कर लेते हैं तो हमें एक लंबा सा पीस मिल जाता है। तो यही रीज़न है हमें ये करने के लिए। तो पहले हम सिलाई करके ख़त्म कर लेते हैं।
तो दोनों जो शीट्स को हम एक साइड में सील रहे हैं और दोनों जो ओपन साइड है दूसरी साइड में है। अब दोनों को मिलाकर आप जब खोलोगे तो एक लंबा सा शीट आपको मिलेगा। यहाँ तक आप समझ रहे हैं मैं सोच रही हूँ। अगर आप यहाँ तक समझ चुके हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो आप फिर से रिवाइंड करके देख लीजिए आगे जाने के पहले। तो मैंने अभी रनिंग स्टिच डाल रही हूँ और बीच बीच में मैं बैक स्टिच डालूँगी। देखिए अब हम बैक स्टिच डाल रहे हैं, फिर हम रनिंग स्टिच फिर डालेंगे। ये सिंपल स्टिच है, कोई भी कर सकता है। इससे हम गांठ डाल लेंगे तो हो गया। इससे हमें एक लंबा सा शीट मिल जाता है। देखिए कितना लंबा शीट मिल गया। समझ में आ गया ना मैं क्या कर रही हूँ। तो अभी इसे हम अगर सिलेंडर शेप में बना लेते हैं तो बैग का बाहर का जो है स्टफ मिल जाता है। अभी नीचे वाले बॉटम पार्ट के लिए हम एक और बैग का रेक्टेंगल पीस लेकर उसमें हम कोई प्लेट की सहायता से या कोई और राउंड शेप में काटने के लिए किसी भी सहायता से हम काट सकते हैं। जितना बड़ा चाहिए हम उतना बड़ा काट लेंगे। अभी इसे हम इसके ऊपर रखकर सिलने वाले हैं, सिंपल ना। तो ये एक बैग बनाने के लिए आपको ज़रूरत दो बैग राइस बैग की ज़रूरत पड़ेगी। एक राइस बैग साइड वाला में और एक और राइस बैग का एक साइड से आपको बॉटम काटना पड़ेगा। तो देखिए ऐसे हमने जो है कर लिया है। अभी इसे एक साथ हमें स्टिच करना है। अगर सर्कल बड़ा है तो हम थोड़ा वहाँ वहाँ स्टेबल कर सकते हैं। अगर जो लेंथ है वो बड़ी है तो उसे में भी हम थोड़ा स्टेबल करके हर बैग जब बनाते हो आप उसके हिसाब से मेजरमेंट करके उसे हम अटैच कर सकते हैं। तो ये स्टेपल आपके हाथ में आप की मर्ज़ी है, आप कैसे करें, इसके लिए कोई रूल्स नहीं है। जब आपको सेट होता है, अगर आपको लगता है कि नीचे वाला जो बॉटम है वो ज़्यादा है तो उसे स्टेपल कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि रेक्टेंगल ज़्यादा है तो उसे स्टेपल कर लीजिए। इन अदर वर्ड्स उसको एक के ऊपर एक हमें सेट करना है। तो अभी इसकी जो अंदर का भाग है और उसका अंदर का भाग है उसको एक साथ रखकर हम जो है सीलना शुरू कर देंगे। सेम जो है स्टिच वाला हम डालेंगे, रनिंग स्टिच और बैक स्टिच। और इसके जो बॉटम है उसको बीच में हम एक होल कर लेंगे ताकि हम वाटर को ड्रेन करने के लिए एक होल बना लेते हैं। अभी हम जो वाइट साइड है उसे बाहर को रखकर और जो प्रिंटेड साइड अंदर को रखकर हम इसे सीलना शुरू कर देंगे। तो एक साइड से हम शुरू करते हैं सीलना, रनिंग स्टिच डालकर, जब तक पूरा जो है सर्कल ना बन जाए। अगर पूरा सर्कल बन जाएगा तो आपका growbag 99% रेडी हो जाएगा। देखिए इस तरह से हम सीलेंगे। तो बॉटम का पार्ट बॉटम रहेगा, ऊपर का पार्ट जो बाहर आने वाला है वो बाहर, और जो अंदर जाएगा वो अंदर, उसको रखकर हम सीलते शुरू करेंगे। बस इसे सीलते जाओ। अगर आपको लंबाई में कोई प्रॉब्लम है तो स्टेपल कर लो, बस यही है उसका सीक्रेट। अभी हम सीलते जाएंगे तो देखिए कितने जल्दी बैग बन जाता है।
इसका जो साइड वापस आएगा, अब जैसे पूरा बैग हमने बना लिया है और दोनों साइड जहाँ पर मिल रहे हैं तो उसको भी हम जो है स्टिच कर लेंगे। ठीक है, तो अब देखिए बैग बन चुका, सिंपल ना। ये बैग की जो ऊपर का पार्ट है उसको आप फोल्ड करके उसे भी स्टिच कर सकते हैं या उसे भी आप स्टेपल कर सकते हैं। तो इससे हमारा पूरा बैग जो है रेडी हो जाएगा। इतना बड़ा बैग में आप आराम से कोई भी प्लांट या ट्री जो है ग्रो कर सकते हैं। तो इसमें हम कोकोपीट, मिट्टी और जो वर्मी कंपोस्ट मिलाकर डालेंगे तो पूरा बैग भर जाएगा और उसमें हम कोई भी पौधा जो हम चाहते हैं लगा सकते हैं। जैसे घर में जैसे जो भी चाहिए आपको, तुलसी का प्लांट या फिर करी पत्ता या फिर पुदीना या फिर धनिया, टमाटर, मिर्ची, जो चाहे आप इसमें ग्रो कर सकते हैं। तो ये एक्चुअली बहुत बड़ा सा बैग है, इसमें हम ट्रीज़ ग्रो कर सकते हैं, जैसे आम का या अमरूद का पेड़ हम इसमें उगा सकते हैं। ये आपकी मर्ज़ी है, जो भी आप चाहें वो आप कर लें। तो हमने अभी यहाँ पर रनिंग और बैक स्टिच की मदद से साइड को भी हमने बंद कर लिया है। तो इसके बाद हम अब देखते हैं पूरा बैग जो है तैयार हो चुका है। इसका जो ऊपरी पार्ट है उसको आप फोल्ड करके स्टेपल कर सकते हैं या तो उसको भी हम, जैसे मैंने पहले कहा था, स्टिच कर सकते हैं। तो 3 बैग की मदद से हम 2 बैग अच्छी तरह से बना लेंगे। हो गया, बस इतना सा ही है। अब इसमें हम कोई भी पौधा रखकर जो है हम उगा सकते हैं। देखिए कितने आराम से growbag बन चुका। तो 3 महीने का growbag.